खंजर बदल दिया, कभी सीना बदल दिया, फिर देखिए उन लोगों ने मुद्दा बदल दिया। नमस्कार, सलाम। NewsClick के इस खास कार्यक्रम chunav chakra में आपका एक बार फिर स्वागत है। एनसीआरबी की रिपोर्ट है कि 2019 की अपेक्षा 2020 में फ़ेक न्यूज़ के मामले में 214% की बढ़ोतरी हुई है। ये बहुत भयावह है। हालांकि यह भी पूरी तस्वीर नहीं है, स्थिति इससे भी ज्यादा गंभीर है। फ़ेक न्यूज़ के जरिए एक युद्ध सा छेड़ दिया गया है, जिसके चलते हम भारतीय नागरिक सच्चाई से दूर होते जा रहे हैं। और अब एक बार फिर चुनाव का दौर है, इसमें तो फ़ेक और हेट दोनों न्यूज ने सभी सीमाएं लांघ दी हैं। तो आज हम करेंगे बात यूपी सरकार की, यूपी सरकार का करेंगे फ़ैक्ट चेक, जानेंगे कैसा चल रहा है प्रचार युद्ध, क्या-क्या बताई जा रही हैं उपलब्धि, क्या किए जा रहे हैं दावे और उनकी क्या है सच्चाई। आज इसी सच्चाई को आपके सामने रखने के लिए हमारे साथ हैं पत्रकार राजकुमार। आप एक ट्रेनर भी हैं और NewsClick के लिए सरकारी योजनाओं से संबंधित दावों और वायरल संदेशों की पड़ताल भी करते हैं। राजकुमार जी, आपका स्वागत है।
जी, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया मुकुल जी आपका।
सबसे पहले मैं आपके कुछ फ़ैक्ट चेक अपने दर्शकों के सामने रख देता हूं, फिर बातचीत शुरू करते हैं। फ़ैक्ट चेक एक, महिलाओं के खिलाफ अपराध में यूपी नंबर वन है या नहीं? फ़ैक्ट चेक दो, पुरानी तस्वीरों को यूपी के विकास के प्रमाण के तौर पर पेश कर रही है भाजपा। फ़ैक्ट चेक तीन, भाजपा उत्तर प्रदेश का प्रधानमंत्री आवास योजना संबंधी दावा गलत है। फ़ैक्ट चेक चार, भाजपा द्वारा बुंदेलखंड में घर घर नल से जल का दावा गलत। पड़ताल, क्या टिकैत वाकई मीडिया को धमकी दे रहे हैं? ये कुछ नमूने हैं। अब आते हैं सवाल जवाब पर। राजकुमार जी, सबसे पहले हमारे दर्शकों को बताइए कि फ़ेक न्यूज़ की कितनी किस्में हैं, झूठे दावे, भ्रामक दावे, आधे अधूरे दावे, इस सब के बारे में संक्षेप में जानकारी देते हुए बताइए कि ये फ़ैक्ट चेक होता कैसे है।
जी, पहले जो आप ने कहा कि फ़ेक न्यूज़ क्या होती है। देखिए, फ़ेक न्यूज़ एक अ, पर्याप्त शब्द नहीं है। ये जो इस तरह के गलत दावे, भ्रामक सूचनाएं, गलत जानकारियां, इन सबको डिफाइन करने के लिए ये शब्द पर्याप्त नहीं है, लेकिन एक पॉपुलर स्पेस में यही शब्द चलता है, तो इसको चलाते हैं। अगर हम कहना चाहें तो एक तो मिसइंफॉर्मेशन है, एक डिसइंफॉर्मेशन है। मिसइंफॉर्मेशन जो हम लोग कहते हैं कि बहुत बार गलती से भी आप कोई गलत सूचना, कोई गलत जानकारी शेयर कर देते हैं, साझा कर देते हैं, लेकिन जैसे आपको पता है, आप बाद में कहते हैं भी माफ कीजिएगा ये गलत चीज थी, वो आपको पता है, आप जानबूझकर नहीं करते हैं। लेकिन जो डिसइंफॉर्मेशन है वो जानबूझकर ही वो बनाई जाती है और जानबूझकर ही वो फैलाई जाती है। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे दावे होते हैं जो दावे सही नहीं होते हैं, गलत होते हैं। बहुत सारे फोटो, वीडियो, इन सब चीजों को संदर्भ से काट के पेश किया जाता है। वो वीडियो किसी अलग घटना का है, किसी खास घटना के संदर्भ में बता दिया, फोटो पुराना है उसको किसी नई चीज से जोड़ के बता दिया। बहुत सारे विज्ञापन भी होते हैं इसमें और बहुत सारे कुछ हास्य और मौज मजे के लिए भी बहुत सारे कुछ पैरोडी अकाउंट से इस तरह की चीजें ट्वीट कर दी जाती हैं, लोग उनको सच्ची मान लेते हैं कि ये उसको फैक्ट की तरह से देख लेते हैं। अगर मैं फ़ेक न्यूज़ के बारे में कहूँ तो फ़ेक न्यूज़, क्योंकि अब ये शब्द चलता है तो मैं भी इसलिए इसी शब्द का इस्तेमाल करूंगा ताकि वो बहुत एकेडमिक और टेक्निकल ना लगे। तो फ़ेक न्यूज़ का मतलब है कि ऐसी गलत सूचना, भ्रामक सूचना जिसको आप सच की तरह से पेश करते हैं। एक मोटे तौर पे समझे जा, समझा जाए तो ये एक चीट करते हैं, क्योंकि इंफॉर्मेशन जो है वो सबको मिलनी चाहिए। एक अधिकार है कि सूचना मिले, नंबर पहली बात तो ये कि सूचना मिले, दूसरी बात है कि सही सूचना मिले, और तीसरी बात है कि समय पे सूचना मिले। तो फ़ेक न्यूज़ इन सब मामलों में धोखा देती है, वो सूचना होने का दावा करती है लेकिन वो सूचना होती नहीं है।
तो ये फ़ैक्ट चेक आप कैस, किस तरह से करते हैं फिर उन फ़ेक न्यूज़ का?
फ़ैक्ट चेक करने के लिए देखिए बहुत सारी चीजें होती है। सबसे पहले तो हमें ये देखना होता है कि उसमें दावा क्या किया गया, क्लेम क्या है। उदाहरण के तौर पे कोई फोटो है तो वो कहेंगे कि ये देखिए ये हमने अस्पतालों की तस्वीर बदल दी है। तो एक दावा है कि ये बता रहे हैं कि ये उत्तर प्रदेश का और भाजपा के शासनकाल का फोटो है।
जी।
तो उस फोटो को पहले आप रिवर्स इमेज सर्च के जरिए और कई तरह के इसके टूल्स और टेक्निक्स हैं जिसके जरिए उस फोटो को खोजबीन की जाती है। फिर ये देखा जाता है कि ये फोटो किसने क्लिक किया, ये फोटो कब का है, इसका संदर्भ क्या है और कहाँ का है। क्योंकि आप ये नहीं कह सकते कि जैसे ही आप उसको रिवर्स इमेज सर्च करेंगे तो वो फोटो जो है इंटरनेट पे जहां जहां मौजूद है वो वहां वहां की सब की वो दिखा देगा, और एक ही फोटो कई बार बहुत संदर्भों में इस्तेमाल होता है। तो आपको उसके साक्ष्य पेश करने होते हैं। आप ये नहीं कह सकते कि देखो फलानी जगह पे पब्लिश हुआ था, नहीं। अगर वो पहले पब्लिश हुआ है तो आप ये बता सकते हैं कि ये 2017 से पहले का फोटो है, तो इनका दावा जो है वो भ्रामक है, यानी कि 2017 से पहले फोटो क्लिक किया गया है, पब्लिश हो चुका है। तो लेकिन वेरिफिकेशन में आपको ये भी बताना होता है कि ये फ़ोटो का संदर्भ क्या है, ये फ़ोटो का ओनर कौन है, कॉपीराइट किसके पास है और ये किसने क्लिक किया है। जितनी संभव हो उतनी जानकारियाँ साक्ष्यों के साथ प्रस्तुत करनी होती है फ़ोटो के संदर्भ में। जो अलग दावे हैं कि जैसे कहेंगे हमने इतने लाख लोगों को राशन दे दिया, इतने हर जगह बिजली पहुँच गई, इतने लोगों का बीमा हो गया, 1000 करोड़ रुपए का ये हो गया, पर इस तरह के दावे होते हैं। उसके लिए बहुत सारी सरकारी रिपोर्ट्स हैं, वो सब खंगालनी पड़ती हैं और एक ही रिपोर्ट नहीं, बहुत बार बहुत सारी जानकारियाँ मिलती नहीं हैं, उनके लिंक ढूँढने पड़ते हैं, बहुत सारी जानकारियाँ जो हैं वो डिलीट कर दी जाती हैं, क्योंकि होता क्या है कि वो तो हटा हटा दिया जाता है।
जी जी जी, एक बार डाल दिया फिर उसे डिलीट कर दिया या वापस ले लिया और वो आगे वायरल हो गया।
ये जी, जी।
हम्म।
तो ये सब मतलब काफ़ी बहुत रिसर्च करना पड़ता है, काफ़ी पढ़ना-लिखना पड़ता है, बहुत सारी बोरिंग चीज़ें भी पढ़नी पड़ती हैं।
और एक ये जो चतुराई करते हैं, एक तो फ़ेक न्यूज़, एक तो झूठी खबर हो ही गई कि वो गलत ही खबर है, एक होती है कि आधी अधूरी होती है, उसमें कुछ सच है कुछ झूठ है, ऐसा मिलाकर पेश करते हैं, उस वो बड़ी चुनौती होती है पाठक के लिए भी कि उससे वो छांट पाए कि ये इसमें क्या गलत है क्या सही।
जी। जी, बिल्कुल। देखिए, ये होता क्या है कि फैक्ट चेकर्स को चीट करने की भी बहुत सारी रणनीतियाँ होती हैं।
जी।
जो भी इस तरह का कंटेंट बनाते हैं, जो स्क्रिप्ट लिखते हैं, जो ग्राफिक डिज़ाइन करते हैं, जैसे अ, वो ये नहीं बताएँगे कि समय क्या है, वो कहेंगे इस दौरान। जैसे जब जी अ, एक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अ, के फ़ोटो के साथ अ, एक दावा किया गया था कि जो कोविड संबंधी उत्पाद हैं, उनसे जीएसटी घटाई गई है और उसमें ये नहीं बताया गया जीएसटी कब घटाई।
जी जी।
उसमें ये कहा गया कि कोविड के दौरान जीएसटी घटाई गई, जबकि हकीकत ये थी कि मास्क पे जीएसटी था 5% और सैनिटाइजर पे 15% जीएसटी था और निर्मला सीतारमन ने खुद ये कहा था कि इन
जी। या हाँ, आपने NewsClick के लिए रिपोर्ट भी किया था। तो मैं ये पूछना चाह रहा था कि जैसे अब चुनाव चल रहे हैं, आप देख रहे हैं, है ना, पांच राज्यों में चुनाव, खासतौर से यूपी की मैं संदर्भ की बात करूं, तो इस दौरान आपने किस तरह का एक ट्रेंड देखा खबरों को, फ़ेक न्यूज़ को लेकर या गलत भ्रामक दावों को लेकर, किस तरह का एक पूरा प्रचार युद्ध चल रहा है, कैसा देख रहे हैं आप?
देखिए, अगर एक तो कोरोना की वजह से अभी काफ़ी चीज़ें वर्चुअल हो गई हैं और अ, जो ऑनलाइन स्पेस पे जिस तरह का इलेक्शन का कैंपेन है, उसमें ये कहना नहीं होगा कि सबसे पावरफुल बीजेपी है। उसका कारण ये है कि एक तो बीजेपी के पास सबसे ज़्यादा वेरीफाइड ट्विटर अकाउंट है, जिनके फॉलोअर्स जो है मिलियंस में हैं। दूसरा, उनके पास संसाधन काफ़ी हैं और अगर आप उनके जो भी वीडियो हैं, जो उनके ग्राफिक्स हैं, उनकी प्रोडक्शन की क्वालिटी देखें तो क्वालिटी बहुत हाई है।
दूसरा, उनके पास IT cell बड़ी मजबूत है और प्रचार के जो साधन हैं, जो उनके व्हाट्सएप ग्रुप हैं या अभी जो नेटफोक का मामला सामने आया है कि जिस तरह की सीक्रेट ऐप वो इस्तेमाल करते हैं प्रचार प्रसार में, तो इन सब के पास, उनके पास एक बहुत ही व्यवस्थित एक सिस्टम है।
तो हमारे दर्शकों को जरा थोड़ा सा कुछ उदाहरण के साथ फ़ेक न्यूज़ जो आपने इन दिनों फ़ैक्ट चेक किया, जिस तरह पकड़ी, जिस तरह ट्रेंड देख रहे हैं, उसे समझाइए जरा।
जी, मैं वो एक बार उदाहरण के साथ समझाऊंगा, लेकिन उसमें है ना अभी ऑनलाइन जो इनका खासतौर पे भाजपा का जो प्रचार है, उसमें एक तो है कि उपलब्धियों का प्रचार है, एक कंटेंट इस तरह का है।
जी जी।
दूसरा कंटेंट इस तरह का कि विपक्षी दलों को वो दंगाई, गुंडे, माफिया और आतंकवादी इस तरह से वो प्रचार कर रहे हैं, उनको से फ्रेम कर रहे हैं।
जी जी, इस तरह पोर्ट्रे कर रहे हैं उन्हें, ब्लैक पेंट। जी जी।
दूसरा जो धार्मिक ध्रुवीकरण का जो है एक वो है, और एक इनके आप प्रचार देखें तो बहुत सारे ऐसे जो बीजेपी के ही कार्यकर्ता हैं, लेकिन उनकी बाइट लेकर के और ये आम आदमी की, कि जैसे आम आदमी कह रहा है कि बहुत विकास हो गया है पहले ये, तो मोटा-मोटा प्रचार का इनका सिस्टम ये है।
जी जी जी।
मैं आपको एक उदाहरण देना चाहूंगा। जैसे आप ये देख रहे होंगे, एक ट्वीट है ये, इसमें वो
जी, मैं बोल दूं, जो पूछते हैं भाजपा सरकार ने गरीबों के लिए पांच साल में क्या किया, तो वन टू थ्री इन्होंने ये उपलब्धियां अपनी बता रखी।
जी जी, अब इसमें इन्होंने आठ दावे किए हैं।
जी।
इन आठ दावों का फ़ैक्ट चेक करने के लिए कितना टाइम चाहिए? बहुत वक्त जाएगा और इन ये बहुत रिसर्च चाहिए, लेकिन ये लगातार धड़ाधड़ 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 एक के बाद एक इस तरह के दावे आ रहे हैं। मैं आपको सिर्फ पहले दावे के बारे में एक उदाहरण के तौर पे समझाना चाहूंगा।
जी।
पहले दावे में कहा कि बयालीस लाख से ज्यादा आवास का निर्माण प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत किया गया। तो ये यानी कि दो हज़ार सत्रह से लेकर और अब तक की बात है, जब से भाजपा शासनकाल में आई है।
जी जी। बेशक।
तो इसका ये प्रधानमंत्री आवास योजना की ऑफिशियल वेबसाइट है, जिसके ऊपर आगरा का ये ऊपर टोटल दिया गया है। इसमें दो हज़ार चौदह, पंद्रह, दो हज़ार पंद्रह साल दर साल उन्होंने बताया है।
हाँ, ये जी जीरो जीरो फिर चौ ये इस तरह दिखा रखा।
ठीक है, आप देख रहे हो। जी जी, ये जीरो जीरो इसलिए है क्योंकि उस वक्त प्रधानमंत्री आवास योजना जो है वो इंदिरा आवास योजना जी, वो ये, ये योजना थी नहीं।
जी। ही ही नहीं। जी जी जी।
तो ये भी प्रचार किया गया कि सपा के शासनकाल में प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत एक भी घर नहीं बना।
जी।
तो जैसे ये भ्रामक है क्योंकि ये योजना थी ही नहीं। तो ये दो हज़ार सत्रह अठारह में एक आठ लाख सत्रह हजार अट्ठाईस, दो हजार अठारह उन्नीस में चार लाख छब्बीस हजार पांच सौ इक्यासी, दो हजार उन्नीस बीस में एक लाख चौहत्तर हजार एक सौ सड़सठ, दो हजार बीस इक्कीस में सैंतीस हजार सात सौ दस और दो हजार इक्कीस बाईस में तिरानवे नौ लाख बत्तीस हजार तीन सौ बहत्तर। तो जो दो हजार सोलह से दो हजार बाईस तक दो तेईस लाख सतासी हजार आठ सौ बहत्तर, ये सरकारी आंकड़े हैं।
जी। जी। बेशक।
ये ये 23 लाख ये बता रहे हैं और ये ग्रामीण आंकड़ा है तेईस लाख आठ सौ बहत्तर।
हम्म।
और आप ये देखिए, ये जो है ये प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन, ये डिलीट कर दी गई थी ये रिपोर्ट, तो इसको आर्काइव लिंक से इसको खोजा गया है।
हम्म।
इसमें जो कंप्लीटेड और डिलीवर्ड हैं वो है, ये उत्तर प्रदेश का, ये नीचे उत्तर प्रदेश है, मैं हाईलाइट कर देता हूँ।
जी जी। जी जी।
तो इसमें नौ लाख इकहत्तर हजार एक सौ तिरतालीस, तो अगर तेईस लाख और नौ लाख को जोड़ भी लें तो ये बत्तीस लाख बनते हैं।
हाँ।
तो ये, ये बत, ये बत्तीस लाख और यहाँ पे बयालीस लाख लिखा है,
बयालीस लाख।
तो ये दस लाख का सीधा
और आ, मैंने सुना है लगातार अपनी टीवी डिबेट में बीजेपी के नेता ये बताते हैं कि आ, सपा सरकार ने एक भी प्रधानमंत्री आवास नहीं बनाया। तो जैसे आपने भी रिपोर्ट की और हमने भी देखा कि उस समय ये योजना थी नहीं और एक इंदिरा आवास योजना थी जिसके तहत मकान लगातार बने हैं, उसकी कोई भी रिपोर्ट नहीं देता उस तरह से।
नहीं दिया। तो जैसे ये एक दावा है, और अब इसमें देखिए ऑनलाइन हम लोग सरकारी रिपोर्ट और आंकड़े या इन सब पे अपने रिसर्च पे हम लोग निर्भर रहते हैं। कायदे से ये जो बयालीस लाख घर का दावा है, इन यहाँ पे ऑन ग्राउंड भी जाके इसकी जांच होनी चाहिए कि कितने घरों की कितनी किस्त गई, कितने घर बने, कितने नहीं बने, जो, जो काफी नदारद है जिस तरह की चीजें।
जी बिल्कुल,
तो ऑनलाइन तो फ़ैक्ट चेक होना ही चाहिए और ऑन ग्राउंड पर भी होना चाहिए।
ग्राउंड पर भी होना चाहिए। जी जी।
जी जी, अभी तो ऑनलाइन ही इनके दावे काफी। एक और मैं आपको खैर दिखाना चाहूंगा, ये देखिए, ये है जैसे नारी शक्ति नारी उत्थान, ठीक है, भाजपा सरकार की यही पहचान।
जी।
तो इस वीडियो को अगर आप देखेंगे, मैं भी इसको अभी प्ले नहीं कर रहा हूं, तो इसमें सारे आंकड़े जो है रेप के वो 2016 से लेके 2016, 15, 14 ये दिए गए हैं।
जी।
जब भाजपा सरकार आई है 2017 के बाद के आंकड़े नहीं दिखाए गए हैं।
हाँ हाँ हाँ।
तो ये आधी अधूरी जानकारी है, मिसलीडिंग कंटेंट है, ठीक।
बिल्कुल,
तो अगर आपको कंपेयर करना है तो आप 2017 के बाद के भी आंकड़े दिखाइए, तो 2016 के दिखा रहे हैं, उसके बाद के नहीं दिखा रहे हैं।
बेशक।
तो जब 2017 से लेके 2022 तक के आंकड़े जब देखे गए एनसीआरबी की रिपोर्ट में, तो उसमें देखा कि जो महिलाओं के खिलाफ अपराध की घटना है उसमें 23% वृद्धि है उत्तर प्रदेश में।
हम्म।
तो, तो ये, ये मिसलीड ही कर रहे हैं ना वोटर को एक तरह से वो।
जी, बस थोड़ा रेप के मामले कुछ चुनिंदा कम, थोड़े संख्या में कम हुए हैं, पर महिला हिंसा, महिलाओं पर अपराध लगातार बढ़ा है।
जी, रेप के मामले कुछ
जी
जी जी लगातार बढ़ा है। वो रेप के मामले भी देखेंगे आप 2017 के बाद, तो उसमें बहुत ही मामूली सा सी कुछ गिरावट है।
जी जी जी।
जी, तो ये है जी बिल्कुल, ये सरकारी आंकड़े हैं।
और ये सरकारी आंकड़े हैं। जी
जो मैं कह रहा हूँ, फैक्ट चेकर का काम बहुत जिम्मेदारी का काम होता है। अगर आप किसी दावे की आप पड़ताल कर रहे हैं तो आप, आपको साक्ष्य देने पड़ेंगे, आपको सबूत देने पड़ेंगे।
जी जी। जी जी, मैं यहीं पर आपको रोकूंगा। आपने यूपी सरकार के फ़ैक्ट चेक का भी फ़ैक्ट चेक किया है और उसमें यही सवाल उठाए हैं, वो क्या है जरा बताइए।
जी, जी, अगर आप थोड़ी-सी इजाज़त दें तो एक बार उससे पहले मैं कुछ एक एक और मुद्दा है जो खास तौर पे मैं उठाना ज़रूर चाहूँगा, जो फ़ोटो से जुड़ा है।
जी बताइए। जी।
वो फ़ोटो से जुड़ा मुद्दा इसलिए इम्पोर्टेंट है कि जब से ये प्रचार ऑनलाइन हुआ है, उसमें आपको अच्छे विज़ुअल चाहिए, अच्छी फुटेज और अच्छे फ़ोटो चाहिए ताकि आपका जो प्रचार सामग्री है, आपके ग्राफिक, आपके पोस्टर बड़े प्रभावी बने और आँखों को पकड़ ले।
पूरे पूरे पेज के विज्ञापन छापे गए झूठे दूसरे प्रदेशों का और फिर वापस भी लिया गया और अखबार पर ज़िम्मेदारी डाल दी गई। जी।
जी, जी, बिल्कुल, बिल्कुल। इसमें बहुत सारे इस तरह के उदाहरण हैं।
जी।
एक और ये संबित पात्रा का ट्वीट है।
जी।
ये ट्वीट है, इन्होंने कहा फ़र्क साफ़ है और ये चित्रों से फ़र्क को साफ़ कह रहे हैं कि फ़ोटो से ही फ़र्क साफ़ हो जाएगा।
जी।
एक तरफ़ सपा सरकार के स्कूल दिखाए हैं जर्जर और एक तरफ़ योगी सरकार के।
हम्म।
तो ये ये तीनों की तीनों तस्वीरें जो हैं, ये 2017 के बाद की हैं, यानी ये भाजपा सरकार की हैं, ये तीनों तस्वीरें।
अच्छा। मतलब ये हाल भी इन्हीं का है और वो हाल भी इन्हीं का। जी।
जी, और ये दूसरा जो हाल है, ये हाल इनका नहीं है। ये एक एस्ट्रोनॉमी लैब जो होती है, जो खगोलीय लैब है, वो बुलंदशहर में स्थापित की गई हैं, कुछ सौ के आसपास लैब, उनकी अंदरूनी तस्वीरें हैं, ये स्कूल की तस्वीर नहीं है।
जी। जी जी जी।
जी, तो इस तरह से तो खास तौर पे मैं एक जो आ, मांग यहाँ पे रखना चाहूँगा, एक मुद्दा रखना चाहूँगा कि खास तौर पर चुनाव आयोग को अब चुनाव के प्रचार में जो तस्वीरें इस्तेमाल होती हैं ऑनलाइन, उनके उनका संज्ञान लेना चाहिए। ये एक तरह से वोटर को
जी। आ, हाँ जी, आपने लगातार जब बिहार चुनाव के दौरान किया था तो पता चला था कि सुशील मोदी भी फिर लिखने लगे थे प्रतीकात्मक तस्वीर। अपने दावे के लिए उन्हें प्रतीकात्मक तस्वीर की ज़रूरत पड़ रही थी, ये बड़ा हास्यास्पद था।
ये बिल्कुल ज़रूरी है ना कि आप ये देखिए जब दावा ठोस है तो तस्वीर फेंक क्यों?
जी।
आप अगर जिस जिस हॉस्टल का दावा कर रहे हैं, आप उसी हॉस्टल की फ़ोटो लगाइए।
बिल्कुल बिल्कुल।
दूसरा आप, आप इन पे दबाव बनाना चाहिए, खास तौर पे जो ऑनलाइन जो प्रचार है उसमें, कि वो बताएँ कि ये कहाँ की तस्वीर है और ये किसकी तस्वीर है, तो वो नहीं बताते हैं।
बिल्कुल।
तो ये था।
जी।
अच्छा, अब मैं थोड़ा आगे बढ़ता हूँ जो आप कह रहे थे कि फ़ैक्ट चेक।
जी, फ़ैक्ट चेक का फैक्ट जी, फ़ैक्ट चेक का फ़ैक्ट चेक।
जी जी, तो ये एक फ़ैक्ट चेक यूपी का जो सूचना एवं लोक संपर्क विभाग है, उसने उसका एक आधिकारिक फ़ैक्ट चेक अकाउंट है, जिसका ये एक इन्होंने फ़ैक्ट चेक किया कि मुख्यमंत्री जी ने महिलाओं के संदर्भ में ऐसी कोई टिप्पणी नहीं की है, यह खबर भ्रामक और वास्तविक तथ्यों को प्रस्तुत नहीं करती है।
जी।
ये मामला क्या था कि ये कई बार ये मामला उठा है।
जी।
शशि थरूर ने ट्वीट किया था, एक खबर को ट्वीट किया था जिसमें योगी के उससे लिखा गया था, योगी आदित्यनाथ के, कि महिलाएँ जो उनको स्वतंत्रता नहीं संरक्षण चाहिए, ये दावा था। इसका फ़ैक्ट चेक जो है उत्तर प्रदेश के सूचना लोक संपर्क विभाग ने किया। जब हमने इस, इस पे खोजबीन की तो पता चला कि ये जो है, तो पता चला कि ये योगी आदित्यनाथ ने 2014 में एक लेख लिखा था, उनकी वेबसाइट पर ये लेख था, लेकिन इस लेख को डिलीट कर दिया गया।
हम्म।
तो लेकिन आर्काइव लिंक इसका मिल गया और ये आर्काइव कर लिया गया था। तो इसमें ये स्पष्ट तौर पे लिखा हुआ है कि जैसे ऊर्जा को यदि खुला और अनियंत्रित छोड़ दिया जाए तो वो व्यर्थ और विनाशक भी हो सकता है, वैसे ही शक्ति स्वरूपा स्त्री को भी स्वतंत्रता की नहीं, उपयोगी रूप में संरक्षण और चैनलाइजेशन की आवश्यकता है। मनुस्मृति के इसमें खूब सारे इन्होंने कोट कर रखे हैं श्लोक वगैरह, ये भी लिख रखा है कि स्त्री को
जी। जी, वही पितृसत्तात्मक सोच, उसे ही आगे बढ़ाया जा रहा है।
बिल्कुल।
जी, मनुवादी।
बिल्कुल, बिल्कुल। तो जी, जी। तो एक और ये देखिए आप, ये है इन्होंने, ये तो काफी एक तरह की हास्यास्पद और काफी दुखद बात है कि इस तरह से फ़ैक्ट चेक किया है।
जी, जी, जी।
अभी जी, पलायन को लेके अभी फिर से लॉकडाउन की स्थितियां बन रही हैं और मजदूरों के हालात जो है वो खराब होते जा रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है।
मजदूरों के पलायन को लेकर। जी।
तो एएनआई ने एक रिपोर्ट किया नोएडा से और लेबर चौक पे जाके उन्होंने वहां पे कुछ मजदूरों से बातचीत की और उन मजदूरों का वर्जन उन्होंने छापा।
जी, जी।
तो इसका फ़ैक्ट चेक जो है आ, सूचना और लोक संपर्क विभाग ने किया कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर कुछ अकाउंट्स द्वारा मजदूरों के लॉकडाउन के भटकने व भोजन न मिलने की फोटो वायरल की जा रही है। संबंधित अधिकारियों द्वारा जानकारी दी गई है कि यह फोटो उत्तर प्रदेश की नहीं है, यहाँ ऐसी कोई घटना नहीं हुई है। तो अब इनका फ़ैक्ट चेक की एक और प्रॉब्लम आपको बताता हूं कि इन्होंने फोटो वेरिफिकेशन कैसे किया, ये किस आधार पे कह रहे हैं कि ये फोटो उत्तर प्रदेश का नहीं है? कह रहे हैं कि किसी संबंधित अधिकारी ने कहा है। अभी संबंधित अधिकारी कौन है, है ना?
जी, जी, जी।
तो ये इनका कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है फ़ैक्ट चेक में, ये कभी कुछ बताते नहीं है, साक्ष्यों के साथ कोई बात नहीं करते हैं, सिर्फ या तो पुलिस से बात कर लेंगे या अधिकारियों से बात करते हैं और कह देते हैं कि ये दावा भ्रामक है।
बिल्कुल।
तो मतलब एक तरह का बड़ा सवालिया निशान है। मैं तो खुद ये जानना चाहूंगा कि ये सूचना लोक संपर्क विभाग पता है।
तो ये तो राजकुमार जी, ये तो बड़ी चुनौती हो गई कि अब फ़ैक्ट चेक जो सरकारी तौर पर किए जा रहे हैं उनका भी फ़ैक्ट चेक करना पड़ रहा है और वो भी भ्रामक मिल रहे हैं या आधे अधूरा सच उसमें मिलता है, पूरा सच नहीं मिलता। तो अब ये चुनाव का दौर है, ऐसा लगातार अब चलेगा, एक तरह से युद्ध, प्रचार युद्ध है और उसमें ये इस तरह की फ़ेक न्यूज़ या भ्रामक दावे आते रहेंगे। तो एक आम आदमी, आम पाठक, आम दर्शक अगर कोई चाहे कि किस तरह मैं एक खबर को जांच सकता हूं, तो वो क्या करे? कुछ है ऐसा कोई सिस्टम, ऐसा कोई मैकेनिज्म?
देखिए, ये जब से सोशल मीडिया आया है ना, तो उसके बाद हर आदमी पब्लिशर हो चुका है। तो वो उसको वो कोई भी फोटो वीडियो इंटरनेट पे डाल सकता है और वो लाखों लोगों तक पहुंच जाता है। वो कोई ऐसी प्रोसेस नहीं है कि जिसके तहत उसके उसका फ़ैक्ट चेक होता हो, वेरिफिकेशन होता हो, उन उन सब चीजों का ऐसा नहीं है।
ये तो साधारण लोगों की बात है। लेकिन जब ये व्यापक तौर पे व्यवस्थित ढंग से कर दिया जाए तो उसको पकड़ना एक काफ़ी मुश्किल काम, उसका वो बहुत बड़े पैमाने पे सर्कुलेट होता है, फ़ैक्ट चेक होने के बाद भी रहता है। साधारण आदमी के सामने जो इस समय सबसे बड़ा संकट है, जो फ़ेक न्यूज़ का सबसे बड़ा नुकसान जो मैं मानता हूँ, इसके बहुत सारे नुकसान हैं, कि ये सच्ची घटनाओं को भी संदिग्ध बना देती है और कंफ्यूजन पैदा कर देती है कि किस चीज़ पे हम यकीन करें और किस पे ना करें।
बेशक।
जो जो सच्ची घटनाएँ हैं, जो सच्चे तथ्य हैं, उन को भी डिस्क्रेडिट कर देती है। अगर साधारण लोगों को इस पे थोड़ा-सा अगर समुदाय इस पे ध्यान दें, तो एक तो मैं ये कहना चाहूँगा कि सबसे पहले आप ये देखें कि जो भी दावा है, उस दावे की तारीख देखें कि अगर कुछ दावा किया जाए तो उसकी क्या तारीख है, कब की बात है, कब की घटना है, फ़ोटो कब का है, ये कहाँ का है, किस संदर्भ का है। जो 5W1H जो हम पत्रकारिता में पढ़ते आए थे, कायदे से अब साधारण लोगों को भी इस पे ध्यान देना पड़ेगा ताकि उसके बारे में पूरी जानकारियाँ जुटाएँ। दूसरा ये है कि आप ये देखिए जो फ़ोटो, वीडियो, सूचना या कोई मैसेज आपके पास आया है, क्या आप आत्मनिर्भर ढंग से उसकी कोई पुष्टि या वेरिफिकेशन कर सकते हैं? अगर आप नहीं कर सकते हैं तो समझ लीजिए उसमें कोई गड़बड़ है। नंबर तीन, आप एक ही सोर्स के भरोसे ना रहें, आप उसको ज़रूर दूसरे किसी वेबसाइट से, दूसरे किसी समाचार माध्यम से जी, कम से कम दो दो पे आप ज़रूर देखें कि वहाँ पे क्या कहना है।
दूसरा कोई माध्यम, जी जी जी।
चौथी बात जो है कि आप जो इंफॉर्मेशन को कंज्यूम करते हैं, उसकी हाइजीन का ध्यान रखें, उसमें थोड़ी-सी सचेतता बरतें और जो फ़ैक्ट चेक वेबसाइट्स हैं, उनको आप ज़रूर अपने रोज़मर्रा का हिस्सा बनाएँ। जैसे आप खबरों के लिए अखबार पढ़ते हैं, बाकी जगह देखते हैं, तो आप ऐसे ही फ़ैक्ट चेक वेबसाइट्स को भी देखें कि उनका इस दावे के बारे में क्या कहना है।
हाँ, मुश्किल है कि यही आ गई है कि ये काम मीडिया का था, पर एक जो मेन स्ट्रीम मीडिया है सो कॉल्ड, वो दरअसल वो भी उसने भी वायरल पड़ताल शुरू की थी, पर अब उसे भी कम कर दिया, या वो वायरल पड़ताल ज्यादातर कुछ इस तरह के दावों की करता है जिससे सरकार को कोई मुश्किल या असहज नहीं होती है, तो उस तरह के, तो ये एक बड़ा मुश्किल इस समय समय है।
जी। जी। इसमें एक और दिक्कत है मुकुल जी, देखिए वो एक तरफ तो दावों की पड़ताल करता है, ज़्यादातर मीडिया हाउसेज़ में भी फ़ैक्ट चेक होता है, वो पब्लिश करते हैं। लेकिन दूसरी तरफ वो अपने ही चैनल पे इतनी ज़्यादा फेक खबरें, इतनी ज़्यादा मिसलीडिंग कंटेंट चलाते हैं।
जी।
और जो
और अब तो फेक के साथ hate news भी शुरू हो गई है बहुत ज्यादा,
जी, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। एक मैं देखने वालों
वो भी लोगों को भ्रमित और गुमराह ही करती है देश के।
जी, मैं दर्शकों को एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि जो भी मैसेज, वीडियो, फ़ोटो आपके साथ आपकी भावनाओं को अ, आवे अ, बहुत ही आवेग में ले जाए ना, उद्वेलित करे ना जो, वहां पे आप तुरंत रुक जाएं।
आवेग देता, उद्वेलित करता हूँ। जी जी। हाँ। रुक जाइए।
कि आपको कहे कि ये देखियो बेटी के साथ ये हो गया, क्या हम निरक्षक हैं, सेना का ये कर दिया, जो जो भी
हाँ, और आगे बढ़ाइए। जी जी। सौ लोगों को भेजिए, जैसे पहले पोस्ट कार्ड आते थे ऐसे सौ लोगों को और भेजिए, देखते हैं कौन है सच्चा हिंदू, कौन है <laughs> इस तरह के बहुत सारी चीजें भड़काने वाले वो आते हैं।
जी, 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 जी। जी। जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
जी जी।
जहाँ पे आपको चाहे गुस्सा हो, कई बार गुस्सा उ उ लाया जाए, कई बार उकसाया जाए, कई बार ऐसी मार्मिक भी भेजी जाती है कि आप आँसू आ जाए, बच्चे को पीट रहे हैं अ, इस तरह की।
जी।
जहाँ पे भी आपकी इमोशंस को इस तरह से हिट किया जाए, वो तकरीबन अ, 99% मैसेज फ़ेक होते हैं।
जी जी।
इसलिए वहाँ पे हमारे दर्शक ज़रूर संयम बरतें, उसको ना आगे बढ़ाएँ और उससे अ, उससे सचेत रहें।
तो चलिए राजकुमार जी, आपसे बातचीत बहुत अच्छी रही और मुझे लगता है इसका हमारे पाठक, हमारे दर्शक जरूर फायदा लेंगे।
जी।
शुक्रिया, धन्यवाद।
जी, जी, आपका भी बहुत-बहुत शुक्रिया।
तो दोस्तों, वाकई इस चुनाव के दौर में फ़ेक न्यूज़ और उसके साथ hate news से भी बचना एक चुनौती है, लेकिन किसी भी मैसेज, किसी भी खबर को लेकर हमेशा सतर्क रहिए और बिना जांच पड़ताल के आगे मत बढ़ाइए। अंत में मैं यही कहूंगा कि बदला नहीं है आज भी अवाम का नसीब, बदला नहीं है आज भी अवाम का नसीब, दावा बदल गया कभी वादा बदल दिया। इसलिए उनके दावे चेक करते रहिए और वादा मत बदलने दीजिए। इस काम में NewsClick और आल्ट न्यूज जैसे प्लेटफॉर्म आपकी मदद कर सकते हैं। शुक्रिया, धन्यवाद।